Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम 36 इंच चेस्ट साइज़ का one Tucks Blouse का कटिंग एंड स्टिचिंग करने वाले हैं। तो देखिए, यहाँ पर मेरे पास ये अस्तर का कपड़ा है और ये मेन फैब्रिक है। तो सबसे पहले हम अस्तर के ऊपर कटिंग करेंगे, उसके बाद मेन फैब्रिक की कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एकदम परफेक्ट तरीके से इस ब्लाउज़ की कटिंग एंड स्टिचिंग करने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो देखिए, यहाँ पर मैंने इस प्रकार से अस्तर को डबल फोल्ड करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर मैं एक सीधी लाइन खींच दूँगी, क्योंकि यहाँ से कपड़ा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, तो इस तरह से एक सीधी लाइन खींच देंगे। अब देखिए, यहाँ पर हम अपने ब्लाउज की लंबाई का मार्किंग करेंगे। चौदह इंच ब्लाउज की तैयार लंबाई है, उसमें एक इंच प्लस करके इस तरह से पंद्रह इंच पर मार्किंग करेंगे और एक सीधी लाइन खींच देंगे इस प्रकार से। अब देखिए, यहाँ पर जो मैंने लाइन खींची है नीचे की तरफ, तो ये लाइन थोड़ी सी टेढ़ी लग रही है, इसको हम यहाँ पर सीधा कर लेंगे। अब देखिए, ये बराबर पंद्रह इंच आ रहा है। इसके बाद हम शोल्डर का मार्किंग करेंगे। चौदह इंच शोल्डर है तो उसका आधा करते हैं तो सात इंच हो जाता है और सात में से हम दो इंच माइनस करेंगे। यहाँ पर हम गला डिप बनाने वाले हैं तो इसका उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर पाँच इंच शोल्डर लेंगे। तो इस प्रकार से हम एक सीधी लाइन खींच देंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पर आर्मोल का मार्किंग करेंगे। तो मैं यहाँ पे पौने छः इंच पर मार्किंग करूँगी इस प्रकार से। सेम मार्किंग हम इस तरफ भी कर लेंगे और ये यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच देंगे। अब इसके बाद हम चेस्ट का मार्किंग करेंगे। तो चेस्ट छत्तीस इंच, तो उसका हम फोर पार्ट लेंगे और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। अब हाफ इंच बाहर की तरफ लेंगे इस प्रकार से और इस तरह से इसको मिला देंगे। अब यहाँ पर हम आर्मोल का शेप ड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए इस प्रकार से देखिए इसका सेंटर निकालेंगे यहाँ पर आर्मोल का और इस तरह से इसका शेप देंगे। आर्मोल का शेप देने के बाद यहाँ पर आर्मोल को नापेंगे तो ये बराबर हमारा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका जितना भी आर्मोल हो आप उसमें चेक कर लीजिएगा। अब देखिए कमर है तीस इंच, तो उसका हम फोर्थ पार्ट लेंगे साढ़े सात इंच, एक इंच लेंगे टक्स के लिए और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। अभी निशानों को इस तरह से मिला देंगे। अब इतना हो जाने के बाद देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे आधा इंच ले लेना है ऊपर की तरफ और इस तरह से देखिए टक्स की मार्किंग करेंगे सवा चार इंच पर और दोनों तरफ आधा आधा इंच का मार्जिन लेंगे टक्स के लिए। अब देखिए इसको इस तरह से मिला देंगे। अब इसके बाद गले का मार्किंग करेंगे। गले की चौड़ाई रखेंगे यहाँ पर दो इंच। इसके बाद देखिए हमारी जो कमर की तरफ की पट्टी है वो साढ़े चार इंच की रहेगी, तो इस प्रकार से साढ़े चार इंच पर मार्किंग करेंगे और पौन इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। तो इस प्रकार से देखिए अगर आपको गला नापना नहीं आता है तो पीछे तरफ जो हमारी कमर की तरफ पट्टी होती है उसको नाप लीजिएगा। अब इसके बाद यहाँ पर चौड़ाई रखेंगे ढाई इंच और इस प्रकार से एक बॉक्स रेडी कर लेंगे। अब यहाँ पर हम गोल गले का शेप देंगे इस प्रकार से। आप चाहे तो किसी भी शेप का गला बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम हमारा बैक पार्ट यहाँ पर कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस प्रकार से देखिए हमने बैक पार्ट को कटिंग कर लिया। अब इसके बाद हम फ्रंट पार्ट की ड्राफ्टिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आप इस तरह से देख सकते हैं कपड़ा जो है एकदम टेढ़ा मेढ़ा है। तो इस तरह से देखिए एक सीधी लाइन खींच देंगे और उसके बाद आधा इंच का मार्जिन लेंगे हुकाई पट्टी के लिए।
अगर आप सामने के पल्ले में हुकाई पट्टी रखते हैं तो इस प्रकार से आधा इंच एक्स्ट्रा ले लीजिएगा। अगर बैक पार्ट में रखते हैं तो बैक पार्ट में आपको आधा इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। तो देखिए पीछे के पल्ले को मैंने इस प्रकार से रखा आधा इंच छोड़ के और इस तरह से इसमें टैप करके हाथ से इस तरह से आर्मोल को मैंने छाप दिया है। अब इसको देखिए हम इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। अब इसके बाद देखिए आर्मोल का हम यहाँ पे सेंटर निकालेंगे इस प्रकार से और इसके अंदर की तरफ दो पॉइंट पे हम मार्किंग करेंगे इस प्रकार से और यहाँ से हम अपने आर्मोल का शेप देंगे। तो एक सीधी लाइन खींच देंगे सबसे पहले और यहाँ से आर्मोल का शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो आधा इंच की दूरी से इस प्रकार से हमें आर्मोल का शेप देना है फ्रंट आर्मोल का। तो इस प्रकार से हमने फ्रंट आर्मोल ड्रॉ कर लिया। इसके बाद देखिए हम सामने की गले की मार्किंग करेंगे। तो मैं यहाँ पे मार्किंग करूँगी साढ़े सात इंच पर और ढाई इंच रखूँगी इसकी चौड़ाई और एक बॉक्स रेडी कर लेंगे इस प्रकार से। और यहाँ पर हम गोल गले का शेप देंगे। इस तरह से मैंने यहाँ पे गोल गले का शेप दिया है। अब इसके बाद देखिए जितनी टोटल लंबाई हमने पीछे पल्ले में ली थी उतनी ही हमें आगे पल्ले में भी ले लेना है इस प्रकार से और यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच देंगे। अब इस लाइन के नीचे की तरफ हमें आधा से पौन इंच का मार्जिन ले लेना है। मैंने यहाँ पे आधा इंच का मार्जिन लिया है, आप चाहे तो पौन इंच का भी रख सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर हम बस्ट का मार्किंग करेंगे। बस्ट पॉइंट है दस इंच, तो साढ़े दस इंच पर मार्किंग करेंगे। आधा इंच हमारा सिलाई मार्जिन में चला जाएगा शोल्डर की तरफ। तो इस प्रकार से हमने एक मार्किंग किया और एक लाइन खींच दी है। अब इसी लाइन के ऊपर हमें चेस्ट का दसवां हिस्सा लेना है। तो इस प्रकार से मैं पौने चार इंच पर मार्किंग करूँगी। सेम मार्किंग हम नीचे की तरफ भी कर लेंगे इस प्रकार से। अब देखिए इसके इस तरफ हमें आधा इंच ले लेना है इस प्रकार से और इसको इस तरह से मिला देना है दोनों निशानों को, ठीक है। तो इस निशान का हमें कोई काम नहीं है पहले वाले। अब देखिए जो हमने दूसरा मार्किंग किया आधा इंच की दूरी पर, इसे हम इस तरह से मिला देंगे बस्ट पॉइंट के साथ। अब यहाँ पर हम ढाई इंच पर मार्किंग करेंगे और इसको इस तरह से मिला देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, इसका हमें बिल्कुल इस तरह से टेप रख के सेंटर निकालना है, ठीक है। इस प्रकार से टेप रखेंगे और इसको फोल्ड करेंगे और इस तरह से सेंटर पर मार्किंग करेंगे। अब सेंटर से देखिए फर्स्ट पॉइंट तक का हमें यहाँ पे इस तरह से सेंटर निकालना है। तो दोनों तरफ हमें सेम इसी प्रकार से इसका सेंटर निकालना है दोनों तरफ। तो यहाँ पर हमने तीन मार्किंग की है और बीच वाला जो मार्किंग है वहाँ से हमें दो पॉइंट बाहर की तरफ लेना है और नीचे का जो मार्किंग है वहाँ से आधा इंच बाहर की तरफ लेना है। इस प्रकार से एक सीधी लाइन खींच देंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमने लाइन खींचा और देखिए इस तरह इसको इस तरह से मिला देंगे। अब यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने इसको मिला दिया और यहाँ पर थोड़ा सा पॉइंट बन रहा है तो इसको हमें इस तरह से शेप दे देना है, पॉइंट नहीं बनने देना है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने ये शेप ड्रॉ कर लिया। इस तरह से देखिए टेप को रखेंगे और आर्मोल की ऊपर की तरफ हमें इस प्रकार से एक इंच की दूरी पर मार्किंग कर लेनी है। तो इस प्रकार से देखिए टेप को रखना है और जहाँ पर एक इंच आ रहा है वहाँ पर मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने इस तरह से मार्किंग किया और इसको देखिए बस्ट पॉइंट के साथ मिलाते हुए इस प्रकार से एक सीधी लाइन खींच देंगे, ठीक है। अब इसके दोनों तरफ हमें आधा आधा इंच लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो इस प्रकार से मैंने आधा आधा इंच पर मार्किंग किया दोनों तरफ और बस्ट पॉइंट से देखिए लगभग दो से सवा दो इंच की दूरी पर इस तरह से निशान लगाएंगे और इसको इस तरह से मिला देंगे दोनों तरफ। तो ये देखिए हमारा ये आर्मोल वाला टक्स हो गया। अब देखिए जितना ये इस तरफ है उतना ही दूसरी तरफ भी होना चाहिए। तो इस प्रकार से इसको हम ऊपर की तरफ बढ़ा देंगे आधा इंच और इस तरह से देखिए हमने इसको बढ़ा दिया। अब नीचे से देखिए तिरछा मिला देंगे इस प्रकार से। और देखिए इस तरफ हमें क्या करना है, देखिए ये जो हो गया हमारा चेस्ट का मार्किंग है और इसके बाद एक इंच लेंगे क्योंकि हमारा जो आर्मोल की तरफ टक्स लगेगा उसके लिए ये हमें एक इंच लेना है एक्स्ट्रा। और उसके बाद हम डेढ़ से पौने दो इंच का मार्जिन ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस प्रकार से ये मार्जिन ले लिया। अब यहाँ पर देखिए आधा इंच छोड़ के हमें इस तरह से टेप को रखना है और देखना है कितना आ रहा है। तो ये साढ़े तीन इंच आ रहा है, तो साढ़े तीन इंच को हम दूसरी तरफ इस प्रकार से रखेंगे और कमर का यहाँ पे हम फोर्थ पार्ट लेंगे। तो कमर है हमारी तीस इंच, तो उसका साढ़े सात इंच लेंगे और साढ़े सात इंच पर मैंने इस तरह से मार्किंग किया और यहाँ पर हम एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन रखा है दो इंच तक, क्योंकि अगर बाद में अगर एक्स्ट्रा हो भी जाता है तो हम स्टिच करते वक्त तो उसको कट कर लेंगे, ठीक है, लेकिन कम नहीं होना चाहिए। ऊपर की तरफ मैंने इस तरह से इसको बढ़ा दिया, देखिए आर्मोल को, और देखिए पीछे का पल्ला लेंगे और यहाँ पर इस तरह से इस पल्ले को रखेंगे और इसको हम थोड़ा सा तिरछा इस तरह से मार्किंग करेंगे, क्योंकि देखिए जब हम टक्स में सिलाई लगाते हैं तो हमारा जो साइड से है पल्ला थोड़ा सा नीचे की तरफ झुक जाता है, तो इसलिए हमें इस तरह से इसको तिरछा लेना है, ठीक है, ऊपर की तरफ। तो इस प्रकार से मैंने इसको तिरछा रखा पल्ले को और यहाँ पर इस तरह से इसकी मार्किंग की है। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा ही रखा है क्योंकि बाद में हमारा जो सामने का पल्ला है जो छोटा नहीं होना चाहिए, तो इसलिए हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन साइड से रखना है, ठीक है, कम नहीं पड़ना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और ऊपर की तरफ जो मैंने इसको बढ़ाया है तो जब हम टक्स लगाएंगे तो हमारा जो टक्स में सिलाई डलेगा तो ये बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब सामने की ड्राफ्टिंग हमारी कंप्लीट हो गई है, तो इसको इस तरह से हम कट कर लेंगे, ठीक है। देखिए टक्स की तरफ आप जब कटिंग करेंगे तो आपको सिलाई का मार्जिन छोड़ते हुए इसकी कटिंग करनी है इस प्रकार से। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा फास्ट बता रही हूँ कटिंग स्टिचिंग, क्योंकि देखिए हमारा जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा इसमें फास्ट बताया हुआ है, क्योंकि कटिंग और स्टिचिंग हमारा दोनों कवर हो जाए कम से कम टाइम में। तो देखिए फ्रंट पार्ट हमारा कट चुका है। अब इसके बाद आस्तीन की कटिंग करनी है। तो यहाँ पर हमारे पास आस्तीन के लिए बिल्कुल भी कपड़ा नहीं बचा था, तो मैंने इस प्रकार से देखिए जॉइंट लगा दिया है। तो दोनों इस तरह से देखिए दोनों आस्तीन के लिए मैंने इस प्रकार से कपड़े को जॉइंट कर लिया और इसको इस तरह से हम फोर फोल्ड कर लेंगे। देखिए आपके पास अगर कपड़ा कम है तो इस प्रकार से आप जॉइंट लगा के आस्तीन की कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कपड़े को फोल्ड किया और इस तरह से बॉटम में एक सीधी लाइन खींच देंगे। इसके बाद यहाँ पर आस्तीन की लंबाई का मार्किंग करेंगे। दस इंच आस्तीन की लंबाई है तो एक इंच प्लस करके यहाँ पर ग्यारह इंच पर मार्किंग करेंगे। एक इंच हमारा सिलाई मार्जिन का रहेगा, ठीक है। और देखिए स्लीव की क्या हाइट मैंने रखी है साढ़े तीन इंच, तो साढ़े तीन इंच पर मार्किंग किया और इस तरह से एक सीधी लाइन खींच देंगे।
अब इसके बाद देखिए मोरी का मार्किंग करेंगे। तो मोरी है हमारे यहाँ पर पौने छः इंच, तो पौने छः इंच पर मैंने मार्किंग किया और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया मार्जिन के लिए। अब ऊपर से देखिए आर्मोल का मार्किंग करेंगे तो पौने आठ इंच हमारे आर्मोल है, तो पौने आठ इंच पर मार्किंग करेंगे और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए और ऊपर की तरफ इसको तिरछा मिला देंगे इस प्रकार से। अब आर्मोल का हमें सेंटर निकालना है इस प्रकार से और सेंटर पे मार्किंग करेंगे और ऊपर की तरफ आधा इंच लेंगे। अब आधा इंच को इस तरह से मिलाते हुए आस्तीन की गोलाई देंगे और देखिए आर्मोल के नीचे दो पॉइंट हमें इस तरह से उतारना है, ज़्यादा नहीं उतारना है, इस प्रकार से सिर्फ दो पॉइंट नीचे जाना है, ठीक है। अब आस्तीन की ड्राफ्टिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है, इसको यहाँ पर हम कट कर लेंगे। तो देखिए एज it is इसको इस तरह से कट कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए सेंटर पे एक कट लगाएंगे और आर्मोल पर एक कट लगाएंगे। तो दोनों तरफ हमने कट लगा दिया और फ्रंट आर्मोल का हम यहाँ पे शेप ड्रॉ कर लेते हैं इस प्रकार से। फ्रंट आर्मोल का हम स्टिच करते वक्त ही कट करेंगे। तो देखिए हमारा अस्तर का कटिंग हो गया है। अब इसके बाद हम मेन फैब्रिक की भी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने मेन फैब्रिक की कटिंग कर ली है। तो चलिए अब चलते हैं हम मशीन की तरफ। तो देखिए यहाँ पर हम इस प्रकार से सबसे पहले आस्तीन को रेडी करेंगे। तो देखिए एक आस्तीन को मैंने यहाँ पे लिया है और अस्तर वाले पार्ट को लिया है और इसके देखिए अस्तर की सीधी साइड के ऊपर हमें इस प्रकार से लेस को सीधा रखना है इस प्रकार से। तो देखिए यहाँ पर मैंने लेस को सीधा करके रखा। अब इसके बाद देखिए लेस को स्टिच करने के बाद मेन फैब्रिक को लेंगे और इसके मेन फैब्रिक के सीधी साइड के ऊपर अस्तर वाले पार्ट को इस प्रकार से उल्टा करके रखेंगे और जहाँ से हमारी सिलाई लगी हुई है लेस के ऊपर उसी सिलाई के ऊपर से हमें स्टिच लगा देना है। अब अस्तर वाले पार्ट को इस तरह से सीधा कर लेंगे और उसके ऊपर से एक दबाव के लिए सिलाई लगाएंगे। तो अस्तर वाले पार्ट के ऊपर हमने दबाव के लिए एक सिलाई लगा दी है। अब मेन फैब्रिक और अस्तर को अटैच करते हुए स्लीव में हमें इस प्रकार से सिलाई लगानी है। तो देखिए इस प्रकार से हमने मेन फैब्रिक को भी अटैच कर लिया आस्तीन में और यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया। अब इसके बाद देखिए इस तरह से हम दूसरी स्लीव रेडी कर लेंगे। तो दोनों स्लीव हमारी रेडी हो चुकी है। अब यहाँ पर हम फ्रंट आर्मोल का शेप देंगे। तो इस प्रकार से देखिए हम फ्रंट आर्मोल को कट कर लेंगे और यहाँ पर एक एक निशान लगा देंगे इस प्रकार से। तो आस्तीन हमारे रेडी हो चुकी है। अब बैक पार्ट को रेडी करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए हमारा ये बैक पार्ट है और यहाँ पर जो गला है हमें इसको कम करना है, बहुत ही चौड़ा गला है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे कम कर लेंगे क्योंकि जो हम बैक पार्ट रेडी करेंगे तो हमारा जो ये डिज़ाइन दिया हुआ है इसमें ये हमारे पूरे बैक पार्ट में आना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने गले को कम किया और इस प्रकार से देखिए अब हम अस्तर वाला पार्ट लेंगे और इसको इस तरह से रखेंगे और पिन से देखिए मैंने इसको अटैच कर लिया और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कपड़ा यहाँ पे कम है। तो देखिए मेन फैब्रिक की जब हमने कटिंग की तो थोड़ा सा उसको हमें अलग-अलग पार्ट में कट करना पड़ा, तो इसलिए मैंने आपको इसमें इसका मेन फैब्रिक का कटिंग नहीं बताया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर मैंने मेन फैब्रिक की उल्टी साइड के ऊपर अस्तर को रखा और इस प्रकार से देखिए अस्तर को अच्छे से पिन लगा के इसको अटैच कर लिया। तो देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है उसको इस तरह से कट कर लेंगे साइड से।
अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारा जो गला बना हुआ है गोल शेप में, इसको हम यहाँ पे डार्क कर लेंगे इस प्रकार से और इसको दूसरी साइड छाप देंगे। तो देखिए इस प्रकार से हाथ से टैप करेंगे और इसको इस तरह से डार्क कर लेंगे। अब इसके बाद देखिए जो हमने गला शेप यहाँ पे ड्रॉ किया है उसके साइड से हमें अंदर की तरफ से एक सिलाई लगानी है और यहाँ पर देखिए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कट कर लेना है। तो इस प्रकार से देखिए मैंने सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया। अब इसके बाद यहाँ पर हम टक्स में एक एक सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए टक्स की लंबाई मैंने यहाँ पे रखी है साढ़े चार इंच। तो इस प्रकार से देखिए आधा इंच का जो मैंने मार्जिन लिया था टक्स के लिए, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इसमें टक्स में सिलाई डाल देना है। अब देखिए यहाँ नीचे की तरफ हमें बॉर्डर अटैच करनी है, तो इस प्रकार से मेरे पास से बॉर्डर है। अब बैक पार्ट को देखिए उल्टा करके रखेंगे इस प्रकार से और हमारी जो बॉर्डर है उसको भी उल्टा करके रखेंगे और इस प्रकार से आधा इंच की दूरी से सिलाई लगाएंगे। अब इसको देखिए पट्टी को हम इस तरह से पलटेंगे और अस्तर वाले पार्ट के ऊपर से हम दबाव के लिए सिलाई लगाएंगे। तो इस प्रकार से हमने सिलाई लगा दी है। अब पट्टी को हम सीधी साइड पलटेंगे इस प्रकार से और देखिए किनारे से एक सिलाई लगा देंगे ताकि हमारी जो पट्टी है एकदम यहाँ पे अच्छे से सेट हो जाए, ठीक है। तो इस प्रकार से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे पट्टी का। तो आधा इंच तक मैंने इस प्रकार से कपड़े को फोल्ड किया और ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे। तो इस प्रकार से हमें बॉर्डर को अटैच कर लेना है कमर की तरफ। अब एक्स्ट्रा कपड़ा जो है उसको कट कर लेंगे। तो बैक पार्ट हमारा रेडी हो चुका है। अब इसके सेंटर पे एक निशान लगा देंगे। तो ये हमारा बैक पार्ट रेडी हो गया। इसके बाद फ्रंट पार्ट को हम रेडी करेंगे। तो देखिए साइड से कपड़ा कम पड़ गया था तो मैं यहाँ पे जॉइंट लगाऊंगी। तो इस प्रकार से देखिए मैंने एक पट्टी कट कर ली थी जॉइंट लगाने के लिए और इसको यहाँ पे अटैच कर लिया। अब इसके बाद देखिए हम अपना अस्तर वाला पार्ट लेंगे। इस प्रकार से इसको देखिए अस्तर वाले पार्ट को उल्टी साइड के ऊपर रखेंगे और इसको अटैच कर लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए मैंने सबसे पहले इसको पिन से अटैच किया, उसके बाद यहाँ पे स्टिच लगाई है। तो इस प्रकार से हमारा अस्तर और मेन फैब्रिक को हमने अटैच कर लिया। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ से कट कर लेंगे। तो देखिए ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने यहाँ पे कट कर लिया। अब इसके बाद देखिए ये जो हमारे टक्स है इसमें हम सिलाई लगा देंगे। तो जो हमने ड्रॉ किया था टक्स उसी शेप में हमें यहाँ पे टक्स में हमें सिलाई लगा देनी है और एक्स्ट्रा फैब्रिक यहाँ से कट कर लेंगे आर्मोल के ऊपर से। अब जो हमारा बड़ा वाला टक्स है यहाँ पर भी हमें सिलाई लगा लेनी है। तो इस प्रकार से पकड़ेंगे देखिए और जो पॉइंट हमारा यहाँ पे बना हुआ है वहीं से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो आधा इंच की दूरी से इस प्रकार से एक सिलाई लगा देंगे और नीचे से देखिए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक बाहर की तरफ निकल रहा है उसको कट कर लेंगे और यहाँ पर डबल सिलाई लगा देंगे। तो डबल सिलाई हमारी लग चुकी है। अब कमर की तरफ भी हमें बॉर्डर अटैच करनी है तो इसको उल्टा कर लेंगे और उल्टी साइड के ऊपर बॉर्डर को रखेंगे इस प्रकार से। तो देखिए इस प्रकार से बॉर्डर को हमने अटैच कर लिया और कमर की तरफ से एक हम सिलाई लगाएंगे देखिए अस्तर वाले पार्ट के ऊपर से इस प्रकार से।
अब इसको सीधा करेंगे और एक सिलाई और लगा देंगे। तो इस प्रकार से देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब इस तरह से ऊपर की तरफ से हम कपड़े को थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे नीचे की तरफ आधा इंच तक और इस तरह से बॉर्डर को यहाँ पे अटैच कर लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमने बॉर्डर को अटैच कर लिया। अब इसके बाद देखिए इसी तरह से हमें दूसरा पार्ट भी रेडी कर लेना है। तो दूसरा पार्ट भी हमारा रेडी हो चुका है और यहाँ पर हम हुकाई पट्टी कर लेंगे। तो हुकाई पट्टी देखिए मैंने इस प्रकार से लगा दी है। तो आपको अगर हुकाई पट्टी लगाना नहीं आता है तो मेरे और भी स्टिचिंग के बहुत सारे वीडियोज़ हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ पर आप देख सकते हैं। अब देखिए इसके बाद हमें क्या करना है, पीछे पल्ले में हमें दोनों पार्ट्स को अटैच कर लेना है। तो पीछे का पल्ला लेंगे और इस प्रकार से सीधी साइड के ऊपर सीधी साइड रखेंगे और शोल्डर्स को हम यहाँ पे अटैच कर लेंगे। तो आधा इंच की दूरी से हम इस प्रकार से सिलाई लगाएंगे, डबल सिलाई लगानी है शोल्डर में इस प्रकार से। दूसरा वाला पार्ट भी हम इसी प्रकार से अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर भी हमें डबल सिलाई लगानी है। दोनों शोल्डर्स हमने अटैच कर लिए और देखिए गले में मैंने पाइपिंग कर ली है। तो फ्रेंड्स आपको अगर गले में पाइपिंग करना नहीं आता है तो उसका भी वीडियो मैंने शेयर किया हुआ है अपने चैनल पर, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो देखिए आस्तीन को हम इस प्रकार से रखेंगे बिल्कुल शोल्डर के जॉइंट के ऊपर और इस प्रकार से शोल्डर के जॉइंट के ऊपर से ही हमें आस्तीन को अटैच करना स्टार्ट करना है। इस तरह से आस्तीन लगाने से हमारी आस्तीन दोनों तरफ बराबर लग जाती है। तो चलिए जल्दी से हम अपना ये आस्तीन अटैच कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप अगली वीडियो कौन से टॉपिक के ऊपर देखना चाहेंगे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। उस टॉपिक के ऊपर मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो बनाने की ज़रूर कोशिश करूँगी, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रकार से हमने आस्तीन लगा दी है। इसी प्रकार से हमें दूसरे साइड भी अपना आस्तीन लगा लेना है। तो देखिए इस प्रकार से हमने ये अपना दूसरा वाला आस्तीन भी अटैच कर लिया। तो देखिए ये हमारा दूसरा वाला आस्तीन भी लग गया है। अब इसके बाद हम करेंगे ब्लाउज की फिटिंग। तो देखिए दोनों पार्ट्स को इस प्रकार से बराबर से मिला के रखना है और सीधी साइड के तरफ से हमें साइड से एक सिलाई लगा देनी है। तो देखिए जिस प्रकार से हमने यहाँ पे सिलाई लगाई है एक साइड में, इसी प्रकार से दूसरी साइड भी हमें सिलाई लगा लेनी है, ठीक है। तो यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे इस प्रकार से और इसको हम उल्टी साइड पलटेंगे। उल्टी साइड पलटने के बाद साइड से हमें किनारे से और एक सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए इस प्रकार से हमने सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपना ब्लाउज का फिटिंग नाप डालेंगे। तो देखिए हमारा जो कमर है वो तीस इंच है, तो इस प्रकार से साढ़े सात इंच पर मार्किंग करेंगे फोर्थ पार्ट लेते हुए। चेस्ट का हम फोर्थ पार्ट लेंगे नौ इंच छत्तीस का और यहाँ पर मोरी का मार्किंग करेंगे पौने छः इंच पर। और इस प्रकार से तीनों निशानों को मिलाते हुए हमने देखिए फिटिंग की सिलाई डाली है और दो तीन सिलाई एक्स्ट्रा सिलाई और मैंने डाल दी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो का कुछ पार्ट मिसिंग हो गया था, तो आपका जो फिटिंग का सिलाई मैंने जो डाला है वो आप नहीं देख पाए हैं, तो कोई बात नहीं। दूसरे साइड में आपको देखिए यहाँ पर फिटिंग करके दिखा देती हूँ एक बार और। तो इस प्रकार से देखिए मैंने एक सिलाई लगा दी है सीधे साइड से दोनों पार्ट्स को अटैच करते हुए। इसके बाद इसको उल्टा कर लेंगे इस प्रकार से और उल्टा करने के बाद किनारे से एक सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस प्रकार से मैंने यहाँ पे किनारे पे सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद आप अपना फिटिंग नाप डाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम मोरी का मार्किंग कर लेंगे पौने छः इंच पर। सेम इसी प्रकार से आर्मोल है पौने आठ इंच, तो पौने आठ इंच इस प्रकार से यहाँ पे आना चाहिए और इस तरह से मार्किंग करेंगे। देखिए चेस्ट और आर्मोल का फिटिंग नाप आपका मिलना चाहिए, ठीक है। और कमर का यहाँ पे हमने मार्किंग कर लिया फोर्थ पार्ट लेके साढ़े सात इंच पर। अब तीनों निशानों को मिलाते हुए हम सीधी सिलाई डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा चेस्ट का और आर्मोल का जो फिटिंग नाप है बराबर मिल रहा है। तो इसी प्रकार से आपके भी ब्लाउज में आना चाहिए, तभी आपका फिटिंग का जो सिलाई है वो बिल्कुल सीधा आता है। तो इस प्रकार से देखिए एक दो सिलाई एक्स्ट्रा मैंने और डाल दी है। अब यहाँ से एक्स्ट्रा जो धागे दिख रहे हैं उनको कट कर लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमारे ब्लाउज की पूरी फिटिंग हो गई है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसे लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.